नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। और देख लीजिए, जैसे कि मैंने यस्टरडे ही वीडियो बना के डाला था कि यहाँ पे रिजल्ट्स आने वाले हैं, ज़बरदस्त लॉटरी लग सकती है, तो शेयर होल्डर की यहाँ पे लॉटरी लग चुकी है। Breaking News में आप लोगों को बता रहा हूँ, 9 साल में पहली बार ये TCS के अंदर हुआ है, बहुत बड़ा यहाँ पे धमाका, ज़बरदस्त इनका PROFIT हुआ है क्वार्टर थ्री में, और DIVIDEND भी शेयर होल्डर को मिलेगा। उसकी RECORD DATE भी आप लोगों को बताई जाएगी कि किस दिन आप लोगों को एटलीस्ट ये जो शेयर है आपको अपने डीमैट अकाउंट में रखना होगा, जिससे कि आप DIVIDEND का फ़ायदा भी ले सकते हैं। ज़बरदस्त ये शेयर है TCS, आप लोगों को पता है दिग्गज कंपनी है इंडिया की, रिजल्ट्स इसके आज आए हैं, तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को यहाँ पे देने वाला हूँ। तो एक बार वीडियो को पॉज करके डिस्क्लेमर को ज़रूर रीड आउट कर लीजिएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में UPSTOX, Zerodha and Angel Broking तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों पे अगर आप लोग क्लिक करते हैं तो आप लोग यहाँ पे डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं इजीली। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किया जाता है। और अगर आप लोग यहाँ पे डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन करते हैं तो कोई भी चार्जेस आप लोगों से नहीं लिए जाते हैं। तीनों के तीनों जो प्लेटफॉर्म है वो यूज़र फ्रेंडली हैं और आप लोगों को पता है तीनों कस्टमर को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट भी करते हैं, यहाँ पे सर्विसेज भी मिलती हैं। तो तीनों के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, लिंक में क्लिक करें और अकाउंट ओपन करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो रिजल्ट्स आए हैं क्वार्टर थ्री के, और जैसा कि अंदाज़ा था कि अच्छे खासे एस्टिमेट्स यहाँ पे लगाए जा रहे थे, लेकिन एस्टिमेट्स को भी बीट कर दिया है। और सोमवार को मैं कहूँगा जैसे ही मार्केट ओपन होता है तुरंत इनको बाय कर लीजिएगा, क्योंकि ज़बरदस्त यहाँ पे बेनिफिट होने वाला है। आप लोग देख सकते हैं कि नेट PROFIT जो है सेवन परसेंट राइज हुआ है इनका, ज़बरदस्त आठ हज़ार सात सौ एक करोड़ रुपए का यहाँ पे इनको PROFIT हुआ है, नेट PROFIT, और छः रुपये पर शेयर पे DIVIDEND भी दिया है। हालांकि ये जो DIVIDEND है इसके मार्केट प्राइस के अकॉर्डिंग ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन ये मान लीजिए जो कि शेयर होल्डर बने हुए हैं यहाँ पे बहुत पहले से, जिनके पास लाखों करोड़ों शेयर हैं, उनके लिए बहुत बड़ी ये खबर है। तो धीरे धीरे करके सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मैं यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ। आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि ये जो जानकारी है किस तरह से आप लोग गेन कर सकते हैं, कहाँ ये सारी की सारी जानकारी आप लोगों को मिलती है। तो पहले बता देता हूँ, TATA Consultancy Services India's largest IT exporter in terms of revenue. आप लोगों को पता है in terms of revenue India की सबसे, अ, लार्जेस्ट IT exporter है, as well as in terms of market capitalisation India में नंबर वन है ये कंपनी IT sector में, और नंबर टू है पूरे इंडिया में, रिलायंस के बाद नंबर टू पे ये कंपनी आती है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ज़बरदस्त पिछले साल में जो इनका इस सेम क्वार्टर में, क्वार्टर थ्री में आठ हज़ार एक सौ अठारह करोड़ रुपए का इनका नेट PROFIT था, इस साल इंक्रीज होके आठ हज़ार सात सौ एक करोड़ का हो गया है। बहुत बड़ी जो बात है। साथ ही साथ अगर टोटल रेवेन्यू की बात की जाए तो टोटल रेवेन्यू भी इनका इंक्रीज़ हुआ है 5.42% और पहले का अगर आप देखेंगे सेम क्वार्टर थ्री का ही पिछले साल में तो उनचालीस हज़ार आठ सौ चौवन करोड़ रुपए के यहाँ पे, अ, टोटल इनकी रेवेन्यू जनरेट हुई थी, जो कि इस साल इंक्रीज़ होके बयालीस हज़ार पंद्रह करोड़ रुपए यहाँ पे इनकी ये इस साल हो गई है। तो अब मैं आप लोगों को डायरेक्टली बताता हूँ कि किस तरह से आप ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो मैं आप लोगों को लेके आया हूँ बीएसई की वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे सर्च करने के लिए कॉलम है, आप लोगों को बताइए TCS मैंने से पहले से ही सर्च किया। तो जैसे ही आप कंपनी का नाम सर्च करते हैं तो इस तरह का पूरा का पूरा मेन्यू आप लोगों के सामने, डैशबोर्ड आप लोगों के सामने खुल के आ जाता है। फिर नीचे अगर आप लोग जाते हैं तो नीचे आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं। जो अनाउंसमेंट है यहाँ पे ये घूम रहा है क्योंकि अभी मैंने थोड़ा सा नेट ऑफ कर रखा है, वो इसलिए क्योंकि थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होता है। तो यहाँ पे अनाउंसमेंट में सारे के सारी चीज़ें जो मैं बता देता हूँ, यहाँ पे गोल गोल ये घूम रहा है, यहाँ पे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाती हैं, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है जहाँ से कि आप लोग, अ, डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ जो कि मैंने पहले से इसका जो रिजल्ट्स है वो डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो ये रहा टाटा ग्रुप का लोगो, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। टाटा ग्रुप ने ज़बरदस्त यहाँ पे धमाका मचाई रखा है पूरे मार्केट में। बीएसई और एनएसई दोनों को ये लेटर लिखा गया, लेटर का हेड आप लोग पढ़ सकते हैं क्या ये फाइनेंशियल रिजल्ट्स है, इंटरिम DIVIDEND है। अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि DIVIDEND मिलेगा, कितना मिलेगा, RECORD DATE क्या रहेगी वो पता नहीं था। तो ये देख लीजिए, अभी इन्होंने 31 दिसंबर तक का ये रिजल्ट पूरा डिक्लेयर कर दिया है। Six rupees पर इक्विटी शेयर dividend declare कर दिया है TCS ने। और RECORD DATE ये देख लीजिए, क्लियरली यहाँ मेंशन कर रखा है जनवरी 16 2021 को इसकी RECORD DATE है, यानी कि इससे पहले आप लोगों को ये शेयर ले लेना है। अब सैटरडे है तो आप लोगों को एटलीस्ट थर्सडे तक ये शेयर ले लेना है, यानी कि 14 JAN तक आप लोगों को शेयर ले लेना है अगर DIVIDEND का आप लोगों को यहाँ पे फ़ायदा लेना है। जस्ट अपकमिंग DIVIDEND भी है ये जनवरी में, पहला DIVIDEND भी हो सकता है किसी किसी शेयर होल्डर का, तो काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा उनको यहाँ पे हो सकता है। तो ये तो रही RECORD DATE के बारे में बात। अब मैं रिजल्ट्स के ऊपर लेके चलता हूँ आप लोगों को। तो ये पीडीएफ आप लोगों को मिल जाता है डायरेक्टली बीएसई की वेबसाइट के ऊपर। तो ये पूरा का पूरा इन्होंने फाइल कर रखा है। अब मैं रिजल्ट्स के ऊपर आप लोगों को लेके आऊँगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। तो ये रिजल्ट्स इन्होंने फाइल कर रखा है, काफ़ी अच्छा खासा दिखाई दे रहा होगा आपको, जैसे कि पेज इन्होंने ये फाइल कर रखा है। तो अब आप लोगों को मैं क्या करूंगा, यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन करके दिखाना चाहूँगा, जिससे कि आप लोगों को थोड़ा सा अच्छा ये दिखे। तो ये मैंने जूम इन किया है। सबसे पहला जो कॉलम है वो दिसंबर 31 यानी कि इस साल का कॉलम है, सितंबर 30 2020 और दिसंबर, अ, 31 देख लीजिए 2019 का कॉलम है। तो ये तीन कॉलम है ज़बरदस्त, यहाँ पे मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। तो ये देख लीजिए, सबसे पहला कॉलम जो कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है PROFIT फॉर द पीरियड, यानी कि 31 दिसंबर 2020 तक कितना PROFIT हुआ है, करोड़ रुपए का PROFIT हुआ है और सेम टाइम में पिछले साल कितना PROFIT हुआ था, 8,143 करोड़ रुपए का। तो 7 से लेकर 8% के करीब की ग्रोथ यहाँ पे नेट PROFIT में देखने के लिए मिली है, जो कि एक बहुत बड़ी कंपनी में आप लोगों को बताइए in terms of market capitalisation TCS India की नंबर 2 कंपनी है आफ्टर रिलायंस। तो ये बहुत बड़ा PROFIT है अपने आप में, तो आप लोगों को अंदाज़ा यहाँ पे हो जाना चाहिए। और साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पे कंपनी के, अ, टोटल, टोटल इनकम की अगर यहाँ पे बात की जाए कंपनी की, तो इस पीरियड में यानी कि दिसंबर 2020 के पीरियड में 42,706 करोड़ रुपए की हुई है, जो कि सेम पीरियड में पिछले साल 40,672 करोड़ रुपए की थी। तो यहाँ भी अगेन इंक्रीज देखने के लिए मिला है, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेटर है। यस्टरडे यानी कि कल के दिन ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि मैंने कहा था कि करोड़ों के मालिक की पसंद, और आईटी शेयर उसमें मैंने 4 बताए थे, जिसमें से कि TCS था, WIPRO, INFOSYS and HCL Tech। अब TCS में आज ही आप लोगों को देखने के लिए मिला होगा कि कितना ज़बरदस्त उछाल यहाँ पे देखने के लिए मिला है, वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि आज ही के दिन देख लीजिए 3122 पे इसकी क्लोजिंग हुई है फ्राइडे को, 89 रुपीज़ अप गया है और ऑलमोस्ट तीन परसेंटेज अप चला गया है ये शेयर। मंडे को देख लीजिएगा, सोमवार को भी यहाँ पे अच्छी खासी उछाल आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी और ज़बरदस्त ये शेयर ऊपर भागते हुए आप लोगों को दिखाई देगा। TATA consultancy services limited, TATA group का दिग्गज शेयर है और ऐसा नहीं कि ये इसी साल पैसे कमा रहा है, हमेशा से ही अपने शेयर होल्डर को इसने पैसे कमा के दिया है। आप लोग देख सकते हैं 2016 से लेकर अभी तक ऑलमोस्ट ट्रिपल ये शेयर हो गया है 5 सालों के अंदर ही, और मैक्सिमम मैं कहूँगा तो इसने तो करोड़पति अरबपति बना दिया है अपने शेयर होल्डर को। तो क्वार्टर थ्री में भी इसने धूम मचाई है और जो मैंने कहा था कि 9 महीने में पहली बार, तो वो भी आप लोगों को मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा। तो ये देख लीजिए रेवेन्यू जो इसका ऊपर हुआ है five point four two percentage बयालीस हज़ार करोड़ रुपए से, जो कि बयालीस हज़ार करोड़ रुपए हो गया है। पिछले साल सेम में 39 करोड़ रुपीस के आसपास का था। तो देख लीजिए the company said it was its strongest third quarter in 9 years, मतलब तीसरा क्वार्टर जो है पिछले 9 साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि इतना स्ट्रॉन्गेस्ट क्वार्टर रहा है TCS का। तो ज़बरदस्त कंपनी, मैं तो कहता हूँ यहाँ पे आप लोग आंखें बंद करके भी शेयर होल्डिंग बना सकते हो, शेयर खरीद सकते हो। तो ज़बरदस्त शेयर है TCS अपने आप में, और मैं कह रहा हूँ WIPRO, HCL Tech और INFOSYS से भी ऐसी ही उम्मीदें लगाई जा रही हैं। तो डिस्क्रिप्शन में 3 लिंक दिए गए हैं, UPSTOX, Zerodha and Angel Broking. तीनों के तीनों आप लोगों को पता है डिस्काउंट ब्रोकर हैं। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किए जाते हैं और डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए कोई भी चार्जेस आप लोगों से नहीं लिए जाता। आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।